जय हिंद प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से khortha king official पे। आइए शुरुआत करते हैं इस कविता की, khortha काठे पइदेक खँडी की दूसरी कविता जिसका नाम है सवागत। सवागत कविता के इस कविता की शुरुआत करने के पूर्व में कुछ चीज़ों को हम बता दें, उसके बाद में कविता को हम लोग जो वो समझेंगे, है ना। उसके बाद में जो भी यहाँ से इम्पोर्टेंट प्रश्न बन सकते हैं वो सारे प्रश्नों पे भी हम लोग जो वो नज़र डालने वाले हैं। तो सबसे पहले इस कविता के बारे में जानते हैं। तो बता दें कि यह a k jha जी के द्वारा, है ना, प्रोफेसर a k jha या डॉक्टर a k jha जी के द्वारा यह कविता को जो है लिखा गया है। कब लिखा गया है तो इस कविता का जो रचना किया गया वो 1975 में, 1975 में इस कविता की रचना की गई है। तो यहाँ से भी सवाल जो वो पूछे जाते हैं कि कोई भी कविता, हालांकि ये ज़्यादा डीपली सवाल हो जाएगा, लेकिन फिर भी मे भी हो सकता है कि सवाल आपसे पूछ लिया जाए कि रच सवागत कविता कौन बछर लेखक लिख ले हला, है ना, या कौन बछर रचना कर हला। तो इस तरह के सवाल भी आपसे पूछ लेंगे। इस कविता में मुख्य रूप में क्या कि मनुष्य की बुद्धि, ज्ञान आदि का गुणगान किया गया कि कैसे मनुष्य जो वो बुद्धिमान है, किस प्रकार से जो वो लोग नए नए चीज़ों को सोच पाते हैं, और जिसकी बदौलत ही कह सकते हैं कि मनुष्य अपना भा-, भाग्य, भगवान, स्वर्ग, नर्क आदि के नियमों को तोड़ करके अपने भाग्य का निर्माता बना हुआ है। चाहे वो उसमें से कई सारी चीज़ें वहाँ पे शामिल होता है, जैसे बाहरी, भीतरी, नया, पुराना, अपना, पराया, हर प्रकार का ज्ञान का वंदनीय है और स्वागत के योग्य है, यहाँ पे कवि जो वो कहना चाहते हैं। दरअसल इस कविता में किस चीज़ पे नज़र डाला गया है तो वो सब भी हम लोग बातें करेंगे। सबसे पहले कविता को समझते हैं, उसके बाद एक एक करके सभी चीज़ों का हम लोग जो वो भावार्थ भी करते हुए चलेंगे, सभी चीज़ों का हिंदी में हम लोग अर्थ भी उसका समझते हुए आगे बढ़ेंगे। कविता है कि हामिन सवागत करा ही है तैसन पैत रीति नीति के, तैसन पैत नीति के, है ना, तैसन पैत रीति के, पैत नीति के, चाहे पुरना नाय तो नावा, काखे कोरें बा भीनो हुआ। तो इन सारे चीजों के बारे में यहाँ पे जो वो चर्चा किया गया है कि हामिन सवागत करा ही है तैसन पैत रीति के, पैत नीति, तैसन नीति, पैत नीति के, चाहे पुरना नाय तो नावा, काखे कोरें बा भीनु हुआ। आगे है कविता, उसके बाद में हम दोनों का एक साथ आपको बता देंगे। जे जुग जुग ले आज तक बनले बुधे सहायक, तही मन कान धरा ही है, हामिन सवागत करा ही है। तो यहाँ पे एक एक करके अगर नजर डाले तो यहाँ पे बोलते हैं कि हामिन सवागत करो ही है, यानी हम लोग स्वागत करते हैं किसका, तैसन पैत रीति के, उस प्रकार, उस प्रकार के हर हर रीति को, हर नीति को, है ना, जो बौद्धिक विकास में सहायक हो, जो मदद करने वाले लोग हैं, है ना, हर रीति नीति के स्वागत करते हैं जो लोगों के बौद्धिक विकास में सहायक हो, वैसे लोगों की मदद हम लोग जो वो स्वागत करते हैं। चाहे पुराना ना तो नावा, चाहे वो पुराना हो या तो फिर नया हो, कांखें कोरे बा भीनु हुआ, है ना, चाहे वो नया हो या तो फिर पुराना हो, उन सभी का ध्यान रखते हुए हम लोग जो वो कह सकते हैं कि स्वागत करते हैं।
जे जुग जुग ले आज तक बनले बुद्धेक सहायक, कि जो जुगों जुगों से आज तक जो वो बनले बुद्धेक सहायक यानी जो बुद्धि का सहायक बना हुआ है, तही मन कान धर ही है। मन कान मतलब कई बार होते हैं कि जो लोग आपके सपोर्ट में होते हैं, आपका सहयोग करते हैं, जो अच्छे विचार के लोग होते हैं, उनसे बात करने में भी अच्छा लगता है। लेकिन जो थोड़ा बिल्कुल अलग रहता है, लगता ही नहीं कि ये कोई लगता है कि जैसे अलग ग्रह से आया हुआ है, वैसा लोग कुछ लोग होते हैं, तो उनसे बात कर बातचीत करने में भी आपका कोई इंटरेस्ट नहीं होगा और आप बात करने में बहुत ज़्यादा उससे इंटरेस्ट भी नहीं दिखाएंगे और ना ही बात करने में अच्छा भी लगता है आपको। तो वैसे लोग भी कुछ लोग होते हैं। तो वही बोलते हैं कि हमारा मन कान वहीं पे धरा ही है, हम इन स्वागत उसी को करते हैं जो बौद्धिक विकास में सहायक होते हैं, उन सभी रीति नीति का स्वागत करते हैं, चाहे वो नया हो या पुराना हो, ध्यान सभी का रख करके उन लोगों का स्वागत करते हैं। ओकरा जोगाए राखे राखे है, ओकरा स्वागत करे है कि जो हमारी संस्कृति है, सभ्यता है, जो हमारी पहचान है, जो हमारा वास्तविक कर्तव्य होना चाहिए, उन सभी चीज़ों को आज भी जो वो आगे भी लेकर के जाना चाहिए। वही हमारी पहचान है। उन लोग उन चीज़ों को जोगा करके मतलब संवार करके संभाल करके रखा जाना चाहिए और उन सभी का स्वागत हम लोग करते हैं। हामिन सवागत कर रही है तो उन सभी का स्वागत हम लोग करते हैं। बोलते हैं कि अइला राजा कते कते घड़ी के बांधल थिन, छड़ी से गादल थिन। मलकिन मतलब यहाँ पे मलकिन मतलब होता है लेकिन, है ना। कई बार यहाँ पे लोग जो वो कुछ कुछ मालकिन भी पढ़ देते हैं, तो मलकिन मतलब होता है खोरठा का हिंदी में अगर देखेंगे तो इसका अर्थ होता है लेकिन। बोलते हैं कि अइला राजा कते कते, कि बोलते हैं कि कितना राजा आए और कितना राजा चले गए और अपना शक्ति का प्रदर्शन भी किए। घड़ी के बांध घड़ी के बांधल थी मतलब यहाँ पे समय के समय को कह सकते हैं कि बांधने का प्रयास किए अपने अनुसार से, चाहे वो उसके लिए क्यों ना हथियार का हथियार का अपन छड़ी दिखा करके, मतलब गादला, यहाँ पे गादलथिन मतलब होता है मार पीट करके या तो फिर साध करके या थोड़ा सा अपने ताकत का प्रयोग करके, ताकत के बल पर लोगों को जो वो साध करके रखे। तो वही बोलते हैं कि अइला राजा कते कते, कितना राजा आए कितना चले गए, उन्होंने अपने ताकत का भी प्रयोग किया, कई तरह से चीज़ों के अपना समय को अपने वश में भी करना चाहा, लेकिन बोलते हैं कि मकिन बुद्ध बंधायल ना, लेकिन बुद्धि को वो कभी नहीं बांध पाए। उन लोगों को जो वो कभी नहीं बांधने तो, तो घड़ी तक को बांधने का प्रयास किए, समय तक को अपने बस में करने का प्रयास किए, लेकिन उन बुद्धि का वो कभी नहीं बांध पाए, उन बुद्धिमान लोगों को कभी पछाड़ नहीं पाए। गाली गुचाए बाढ़ले जाए, गाली गुचाए बाढ़ले जाए, कते लोक मोरियो के बुद्ध विचार के बढ़ौला, जगते के निशान गढ़ौला। बोलते हैं कि लेकिन बुद्ध बंधायल ना, बुद्धि मतलब जो बुद्धिमान लोग थे, जो जो बुद्धि था वो नहीं बंधाया। गाली गुचाए मतलब होता है बंधन खोल करके, यानी जो भी बंधन था, जो आपके पीस में पास में रिस्ट्रिक्शंस होता है, वो उन रिस्ट्रिक्शंस को छोड़ तोड़ करके, है ना, और भाग गए।
कितने लोग मर गए, है ना, उसके कुछ, उनके कुछ अनुयायी सब लोग जो वो बुद्धि विचार के आगू जो वो बढ़ने लगे और नया सीढ़ी जो वो गढ़े। कुछ लोग जो होते हैं ना, जो बुद्धिमान लोग होते हैं, वो हर तरह से काम करते हैं। केवल आप ताकत के बल से ही सब कुछ अपने पास में नहीं कर सकते। उसके साथ साथ में आपके पास में क्या है कि बुद्धि और विवेक भी आपके पास में होना चाहिए। बुद्धि विवेक से भी कई सारी चीजें जो वो अपने बस में किया जा सकता है। तो वही बोलते हैं कि मकीन बुध बंधायल नाय, गाली गुचाए बाढ़ले जाए, कतेक लोग मरियो के बुद्ध विचार के बढ़ौला, जगतेक निशान गढ़ौला। यानी अपने आगे का जो वो जगत का जो वो, वो सीढ़ी के रूप में काम किए, ताकि वो आगे जो वो दर दर जो वो आगे बढ़ते रहे, ऊपर तक जाते रहे। बाढ़ के सकट ले रॉकेट तक और कैमरा से टीवी सेट तक, मकिन दिमाग थिरायल नाय, थकल नाय, डंडायल नाय। कते चीज रोकाय गेला आर नसीब बेचाय गेला, देवता मानुष बन गेला, बिचकुन तकरो ले बढ़ला। बोलते हैं कि बाढ़ के यानी बढ़ करके आगे जो वो विकास की सीढ़ी में कितने लोग बढ़े, सौ सकट ले रॉकेट तक। सकट मतलब होता है कि नहीं बोलते कि पहले बैलगाड़ी बरद गाड़ी में लोग चलता था, आज जो वो रॉकेट, रॉकेट लॉन्च कर दिया, आप जब तक आपका पलक नहीं झपकेगा तब तक सामने दुश्मन, दुश्मन का संहार हो जाता है, संहार हो जाता है। तो इस प्रकार से कैमरा, कैमरा से लेकर के टीवी सेट तक, लेकिन क्या लोग रुक गए हैं? नहीं, आज भी लोग जो वो रुके नहीं हैं। अब तो और नया नया चीज कीर्तिमान अपना रचते जा रहे हैं। किसके बल पर? मानव के बुद्धि, बुद्धि विवेक के बल पर ही, है ना। जो बुद्धिमान लोग हैं वो आज भी रुके हुए नहीं है, वो निरंतर एक नया इतिहास गढ़ने के लिए वो लगे हुए हैं, है ना। थकल ना है मतलब वो कभी थके नहीं है, थिरायल ना मतलब वो रुके हुए नहीं है, अस्थिर नहीं है, वो ना ही थिरे हैं, ना ही थिरायल हैं, ना ही थके हुए हैं, ना ही वो खड़े हैं। एक जगह खड़ा होकर के किसी चीज़ को वो देख नहीं रहे हैं, और देख रहे हैं तो उस चीज़ पे बहुत ध्यान से देख रहे हैं कि आखिर में ऐसा क्यों हुआ। कई लोग होते हैं कि अगर बैलगाड़ी देख रहे हैं तो बैलगाड़ी केवल देख करके अरे आने जाने वाला चीज़ है ना, कुछ लोग इतना चलते हैं। लेकिन कुछ लोग जो बुद्धिमान लोग होते हैं वो देखते हैं कि कैसे चलता है, इसका चक्का काहे घूमता है, इसका ऐसे ऐसे काहे बना हुआ है, इसमें दो ही, दो ही चक्का काहे लगा हुआ है। तो मतलब जो बुद्धिमान लोग होते हैं, जो विवेकशील व्यक्ति होते हैं, वो हमेशा क्या कि किसी चीज़ को अगर देखते भी हैं तो एक नए नज़रिए से देखते हैं, है ना। देखने का उनका जो नज़रिया होता है वो अलग होता है। तो वही चीज़ है, कते चीज रोका गेला आर नसीब बेचाए गेला। बोलते हैं, आगे बोलते हैं कि नसीब माने भाग्य बेचा गया, कितने लोगों का भाग्य बेचा गया, देवता मानुष बन के अवतार लेला, तब वो क्या लोग रुके हैं? तो भी नहीं रुके हैं। लो, लोगों में कितने से कह सकते हैं कि कई तरह का प्रयास भी किया गया उन लोगों को रोकने का, चाहे वो समय समय पर अलग अलग शासन करता, शासन करने वाले वो शासक आए, उन लोगों ने प्रयास किया। कई लोग जो वो शोषण अत्याचारी लोगों ने भी प्रयास किया कि किसी तरह से बुद्धिमान लोगों को रोका जाए, लेकिन क्या वो कभी रोक पाए? वो कभी सफल नहीं हो पाए।
क्यों, क्योंकि जो विवेकशील व्यक्ति होते हैं, जो बुद्धिमान होते हैं, वो केवल शक्ति से हार नहीं सकते, उनके लिए और भी बहुत सारी चीज़ों का ताकत लगाना पड़ता है, तभी एक आप बुद्धिमान व्यक्ति को हरा सकते हैं। एक ताकतवर लोगों को हराना काफ़ी आसान है, उससे क्या करना पड़ेगा, उससे अधिक ताकतवर लोगों से भिड़ा दीजिए, वो हार जाएगा। लेकिन एक बुद्धिमान व्यक्ति के पास में केवल आप ताकत लेकर के जाएंगे और सोचेंगे उसको हरा देंगे तो आप नहीं हरा पाएंगे, क्योंकि जब आप ताकत से आएंगे तब तक वो एक अपना नया नीति से आएगा और वो अपना एक नया ट्रिक वहाँ लगा देगा और आपको वहाँ पे आपके पास ताकत होने के बावजूद में भी आप हार जाएंगे। और इसका मिसाल कई बार देखा गया है कि अक्सर जो वो जो टेक्निक वाले लोग होते हैं, जो बुद्धिमान लोग होते हैं, उनके सामने बड़े बड़े ताकतवर लोग भी झुक गए हैं कई बार, है ना। तो इसका प्रमाण भी कई बार देखा गया है, वर्तमान में चल ही रहा है। तो इसका भी प्रमाण अभी वर्तमान में अगर देखा जाए तो आप एक युद्ध चल रहा है उसके बारे में भी आपको पता होगा, रसिया और यूक्रेन का, वो भी एक जीता जागता इसका उदाहरण है, है ना। केवल केवल आपके पास में बहुत ज़्यादा जनसंख्या हो जाए या केवल ए, तो कई बार होता है कि लोगों का एक साहस और सही प्रकार से अगर नीति से चला जाए तो बहुत चीज़ों को जो वो अच्छे अच्छे ताकतवर लोगों को भी रोका जा सकता है। तो ये सारी बातें यहाँ पे बोल रहे हैं कि कितने लोगों का जो वो कितना चीज रोकाए गेला, आर नसीब बेचाए गेला, देवता मानुष बन गेला, बिचकुन तकरो ले बढ़ला, लेकिन वो कभी जो वो रुके नहीं, आज भी जो वो निरंतर बढ़ रहे हैं, वो क्या है कि आगे बढ़ते जा रहे हैं। नेपोलियन से, सिकंदरों से, चाहे याजिद हिटलरों से, माथा कभू ना कटायल, आगू आगू आरो अगुआयल। यह तो चार गोड़वा ले पृथ्वी के नेता बनौ बनौलो, देवता भाई कोंदे गेला, मानुष आखरा जीतल अलो। बोलते कि साथ ही साथ में कितने सारे ऐसे ऐसे लोग आए, तानाशाही राजा राजा भी आए, तानाशाही लोग भी आए इस देश में, अलग इस, इस संसार में। नेपोलियन जैसे हिट, हिटलर, नेपोलियन, सिकंदर, याजिद जैसे तानाशाही राजा भी आए, लेकिन क्या उन लोगों ने दिमाग, सब चीज़ तो वश कर लिया, लोगों को वश में कर लिया, लेकिन जो दिमाग वाले व्यक्ति था वो बुद्धि को कभी अपने वश में नहीं कर पाए, है ना। लेकिन वो जो वो बुद्धिमान व्यक्तियों को कभी नहीं रोक पाए, वो हमेशा आगे बढ़ते रहे। मनुष्य जो वो चार पैर से लेकर के, है ना, दो गोड़वा बन गए बन गए, यानी पहले तो आपको पता है कि इसका रूप कैसा था, बंदर वाला रूप था, क्योंकि हम लोग बोलते हैं कि हम लोग वहीं से विकसित हुए हैं, तो बोलते हैं कि चार गोड़वा से दो गोड़वा तक हम लोग विकास कर गए, मतलब दो गो, अब बोलेंगे चार गो से ज़्यादा होता तब ना हम लोग विकसित होते, हम लोग तो चार में से दो आ गए, तो तो विकसित कहाँ हुआ। तो ज़रूरी नहीं है कि हर बार संख्या बढ़ करके ही विकास हुआ, कई बार होता है कि संख्या मायने नहीं रखता है, आप देखता है कि आपका बुद्धि विवेक कितना काम करता है। तो बोलते कि धरती के देवता बन गेला, भाग्य जो वो अपने भाग्य जो वो भाग गेला, ई नियर वो अखरा जीत गेला। कि कई बार यहाँ पे क्या है ना कि आए तो कई लोग, लेकिन मुख्य रूप में क्या कि अखरा कौन जीते, यानी बाजी कौन मारा, मनुष्य नहीं जो वो बाजी मारा है, है ना। तो ये सभी चीजें यहाँ पे बातें किया गया। बोलते हैं कि हामिन मन मैधे धरा ही है वैसन प्रत्येक गीत के तखनेक भयक जीत के, आर सुरे नरटिक भोरा ही है बुध ज्ञानिक पीड़ित के बीतल हारेक बीतल हारेक जीत के। बोलते कि मनुष्य ये सभी के अपने मन के मन के बीच में धर करके जो वो रखते हैं, ऐसे हर हर गीत को गाते हैं, हर गीत के गाते हैं, आपन जीत कर खुशी मनाते हैं, अपने जीत का खुशी मनाते हैं। लोग नए जो पुराना पर्याय जो वह था अंधार के डरे आग बनौला। जैसे क्या है ना कि पहले क्या कि लोग जो वो अंधेरे में रहते थे तो अंधेरे के डर से उन्होंने आग आग का आविष्कार कर लिया। अब आग तो आज बहुत जगह उपयोग हो रहा है, आग का उपयोग कई जगह पे काम कर रहा है, तो लोग जैसे भी उसका उपयोग किए लेकिन आज जो वो काम ही आ रहा है, है ना। तो वो सभी चीजें बोलते हैं कि बुद्धि ज्ञानिक पीड़ित के बीतल हारेक जीत के, चाहे वो हारा हुआ हो या जीता हुआ हो, उन सभी चीजों का जो वो याद रखने की आवश्यकता है कि हार अगर कहीं पे हम लोगों ने हारा है तो वहां से भी बहुत कुछ सीखा है, और अगर कहीं पे हम लोग जीतते हैं तो वहां से भी बहुत कुछ सीखते हैं। तो मायने ये नहीं रखता है, जब आप कहीं पे जाते हैं तो वहां से दोनों तरह से आप सीख सकते हैं। जरूरी नहीं कि जब आप जीत जाएं तभी आप सीख सकते हैं, हार करके भी बहुत कुछ सीख सकते हैं। आर ठेकान ले गावा ही है तो ही एकाय सीमा पार, बाकी सब गुलक सोमा पार, हामिन सवागत करा ही है। बोलते हैं कि इंजोर पाए के खुशी से झूम करके लोग जो वो उठने लगे। नरटीय मतलब होता है कि गर्दन में ओकरा सुर में सुर मिला के गीत गावे के प्रयास करला कि जिन्होंने अच्छा काम किया उनका तो हमने कदम से कदम मिला करके उनका सहयोग किया है और उन लोगों का स्वागत भी किया है, और जो गलत किए हैं उनको जो वो हम लोग निंगछेक मतलब होता है कि हटाने का भी प्रयास किया है ना। बुध ज्ञान कधियो बंधायल ना है, मैतुक उस सीमा तोड़ के पार है गेल, सीमाहीन है गेल, बाकी सब सीमा भीतरे रह रह जात। कि हर चीज की सीमा आपको देखा गया कि हर चीज की सीमा हो, होता कि ये आप एक चीज बता दिया कि यहाँ तक आपको ये काम करना है कि बुद्धि एक सीमा दे दिया गया तो उसे लोग जो वो आगे नहीं बढ़ पाते हैं। लेकिन कई बार बुद्धिमान जो विवेक विवेकशील व्यक्ति जो होते हैं वो क्या कि इन सारे बंधन को तोड़ करके भी आगे बढ़े हैं, है ना। तो वही बोलते हैं कि जो बुद्धिमान लोग होते हैं, बुद्ध ज्ञान कभियो बंधायल ना, वो कभी बंधते नहीं है, वो हमेशा हर सीमा को तोड़ करके आगे जो वो बढ़ते जाते हैं। पहले हमने बैलगाड़ी का आविष्कार किया, फिर हमने गाड़ी का आविष्कार किया, बस का, रेलगाड़ी का आविष्कार किया, फिर हेलीकॉप्टर का। आज जो वो धीरे धीरे कहाँ तक हम लोग रॉकेट साइंस तक पहुँच गए। तो इस प्रकार से लोग जो वो कभी रुके नहीं, वो निरंतर जो वो अपना विकासशील मार्ग पर वो चलते रहे और आगे भी चल रहे हैं, है ना। बाकी सब सीमा के भीतर रहते हैं, लेकिन बुद्धि विवेकशील व्यक्ति जो वो कभी रुकता नहीं है। हम एकरे स्वागत करिए कि हम लोग उन्हीं व्यक्ति का स्वागत करते हैं जो हमेशा लोगों के हित में काम करता है, लोगों के साथ में आगे चल करके जो वो बढ़ता है, है ना। तो उन सभी लोगों का जो वो हम लोग जो वो स्वागत यहाँ पे करते हैं। तो मुख्य रूप में अगर देखा जाए तो इस कविता में स्वागत उन लोगों का किया गया है, मनुष्य की बुद्धि और ज्ञान का गुणगान किया गया है कि किस प्रकार से मनुष्य जो वो अपने बुद्धि और ज्ञान का, ज्ञान के बल पर ही, है ना, उसके बदौलत से मनुष्य जो वो अपने भाग्य, भगवान, स्वर्ग, नर्क आदि के सबका नियम तोड़ करके भाग्य का निर्माता बना हुआ है, है ना। कई बार, हालांकि कई बार जो वो हुआ है कि मनुष्य अपना अधिक विवेकशील दिखाने के कारण से प्रकृति के साथ भी छेड़छाड़ हुआ है, तो ये भी देखा, देखने को मिलता है। तो ये सारी चीजें आपने देखा है। अब हम बात करते हैं कि यहाँ से कैसे कैसे प्रश्न बनते हैं। तो प्रश्नों पे अगर हम लोग नजर डालें तो सबसे पहले तो सवाल अगर पूछा जाएगा, है ना, तो आइए थोड़ा सा सवालों पे नजर हम लोग डालते हैं कि कैसे कैसे प्रश्न यहाँ से पूछे जा सकते हैं, है ना। तो यहाँ पे अगर यहाँ पे कुछ कुछ कठिन शब्दों के बारे में आपसे हो सकता है कि सवाल में पूछ लिया जाए। जैसे क्या है कि पैत, पैत मतलब होता है प्रतीक, कोरे कांखे मतलब होता है दुलार से रख रखना, नहीं बोलते कि कोरे कांखे रखो ये मतलब पूरा दुलार के साथ पूरे मतलब अच्छे से उसको जो वो संभाल करके उन लोगों को रखते हैं जो अपने बुद्धि विवेक और साथ ही साथ जो समाज को लेकर के चलने का काम करता है, है ना। जो कह सकते हैं कि उन लोगों का यहाँ पे बात किया गया है, उन सभी लोगों का जो कह सकते हैं कि स्वागत करने का योग्य है, जो सभी कोई, है ना, सभी कोई सबको समान भाव से देख करके आगे लोगों को जो वो बढ़ते हुए यहाँ पे चलते हैं, उन सभी लोगों का यहाँ पे बात है जो वो किया गया है। जो बौद्धिक विकास में सहायक है, जो कि हमेशा हर चीज पे विकास के पथ पर जो वो सभी लोग सहायक हैं, उन सभी का हम लोग स्वागत करते हैं। एक है कि यहाँ पे एक शब्द आया <clears throat> मन कान ध्यान, मन कान, मन कान मतलब होता है ध्यान देना, घड़ी मतलब होता है समय, माथा का अर्थ हुआ बुद्धि, मलकिन मतलब हमने पहले बता दिया कि लेकिन होता है, गाली गुचवे मतलब होता है कि कोई भी बंधन को तोड़ करके उस बंधन से आगे आप मुक्ति पाते हैं या बंधन को तोड़ करके आगे बढ़ते हैं तो, है ना। तो ये भी बिचकुन मतलब होता है बल्कि, एक खोरठा का शब्द है बिचकुन। तो खोरठा के शब्द भी कई बार आपसे पूछे जाते हैं, यहां से इन चीजों को आपको ध्यान रखना है। बिचकुन का अर्थ होता है बल्कि, है ना, इसका अर्थ होता है बल्कि, और मलकिन का अर्थ होता है लेकिन, है ना। ये दोनों चीजें आप याद रखेंगे। मलकिन का अर्थ होता है लेकिन और बिचकुन का अर्थ होता है खोट हिंदी में बल्कि, है ना। तो ये दोनों चीजें आपको याद रखनी। और क्या क्या है, चार गोड़ा मतलब हुआ जानवर, जैसे पहले क्या था कि कैसे कैसे बढ़ा है।
और यहाँ पे एक शब्द और शब्द का प्रयोग किया गया है। आपने यहाँ पे कुछ चीज समझा होगा, जैसे नेपोलियन आपने समझ लिया, सिकंदर तो समझ लिया, हिटलर समझ लिया, लेकिन ये याजिद नहीं समझ में आ रहा कि याजिद कौन हुआ, याहे चाहे याजिद। तो याजिद यहाँ पे बोला गया है कि अरब देश का एक जुल्मी बादशाह था याजिद। इसके बारे में आप सर्च करेंगे तो आपको कई सारे आश्चर्यजनक बातें आपको सुनने को मिलेगा, है ना। तो ये बड़ा ही जुल्मी बादशाह था, यानी जुल्म करने वाला, एक दूसरे पर शोषण अत्याचारी किस्म का एक बादशाह के रूप में जाना जाता है। तो इसके बारे में आपको याद रखना। तो कई ऐसे शोषक लोग भी आए जिन्होंने प्रयास किया कि उन बुद्धिमान लोगों को रोका जाए, लेकिन वो इसमें कभी सफल नहीं हुए, है ना। तो इस प्रकार से चीजें यहाँ पे आपने समझा है। अब उठता है कि सवाल कैसे कैसे पूछे जाएंगे। तो सबसे पहला सवाल पूछा जाएगा स्वागत कैसन रचना लागे। तो स्वागत जो वो एक कविता है, किसके द्वारा लिखा गया है? तो a k jha जी के द्वारा लिखा गया है। किस पुस्तक में छपी हुई है? तो खोरठा काठे पइदेक खँडी इस कविता में छपी हुई दूसरी कविता है, है ना। इसकी दूसरी कविता हम लोग पढ़ रहे हैं। और क्या क्या सवाल यहां से बन सकता है? तो बोलते हैं कि a k jha जी यहाँ पे जो वो कैसन और कहाँ के रीति नीति के स्वागत करो हत। तो बता दे कि यहाँ पे जो वो बेस पुराना रीति नीति के जो अच्छा हो, है ना, जो, जो नया नया पुराना, नया हो या पुराना हो, दोनों रीति नीति का यहाँ पे स्वागत करते हैं। लेकिन किसको? जो बौद्धिक विकास में सहायक हो, लोगों के सहायक में हो, सही मार्ग पर चल रहा हो, उन लोगों का स्वागत करने की बात कर रहे हैं। देश विदेश चाहे जहां के लोग हैं, उन सभी रीति नीति का स्वागत करते हैं, लेकिन एक शर्त है कि वो सही मार्ग पर चल रहा होना चाहिए, है ना। एक है कि हम लोगों ने कुछ विकास कर रहे हैं, दूसरा है कि एक विनाश विनाश के बारे में टे, कुछ टेक्निक अपना रहा है, तो उन लोगों का स्वागत नहीं कर रहे हैं। यहाँ पे उन लोगों का स्वागत किया जा रहा है जो हमेशा विकास के पथ पर आगे बढ़ रहे हैं। इस कविता में a k jha जी ने कैसी रीति नीति का स्वागत करते हैं? तो जो रीति मनुष्य के आ, आगो जो वो बढ़ाने में सहायक है, है ना, तो उनका स्वागत करते हैं। दूसरा क्या कि जो रीति नीति मनुष्य से जानवर से मनुष्य बनेला, वैसी रीति जिसने मनुष्य के जानवर से जो वो मनुष्य बनाया, है ना, वैसे वैसे रीति नीति का स्वागत कर रहे हैं। वैसे जो ज्ञान भाग्य भगवान की अवधारणा से के सेम मतलब शेष कर ले, ऐसे लोगों जो के कह सकते हैं कि पाखंडवाद से या तो फिर जो कुछ ऐसे जिन्होंने जो भी गलत मार्ग पर था उन लोगों को तोड़ करके जो वो आगे बढ़ने का जो वो यहाँ पे प्रयास किए। आगे है कि यह तो चार गोड़वा ले मानुष मान दिए ले, देवता भाई कंदे गेला मानुष अखरा जीता ले ले। तो यहाँ पे जो वो बात किया जा रहा है इस प्रकार से किस कविता किस कविता में लिया गया। तो कई बार यहाँ पे होता है कि चार लाइन आपको कोई पंक्ति उठा करके दे देगा और बोलेगा कि इस किस कविता से लिया गया पंक्ति है, है ना। यहाँ से भी सवाल कई बार पूछा जाता है। साथ ही साथ पूछ लेगा कि किसके द्वारा लिखा गया है, यहाँ पे चार गोड़वा ककरा कहल गेल है, है ना, चार गोड़वा ककरा कहल गेल है, ये सब पूछ सकता है। तो चार गोड़वा यहाँ पे जानवर को बोला गया है।
इस कविता में देवता भाई कंदे गेला, इसके माने मतलब क्या हुआ? यहाँ पे क्या है कि इसके अर्थ यहाँ पे क्या हुआ कि देवता आर भाग्य के विश्वास सिरा गेले। यानी कई बार लोग जो है ना कि जरूरत से ज्यादा भी मतलब कह सकते हैं कि ऐसे चीजों पर विश्वास करने लगे थे जो कि कहीं ना कहीं गलत गलत था। उन चीजों के भी बारे में यहाँ पे चर्चा किया गया कि उन चीजों से आप कुछ छायावादी किस्म के लोग लोग भी थे जो कि कल्पना कल्पना को ही सत्य मानते, तो कुछ कल्पनाओं से लोगों ने जो वो सही मार्ग पर भी आया है। तो उन सभी चीजों के बारे में यहाँ पे जो वो चर्चा किया गया है। मानुष अखरा जीत जीतल अले, इसका अर्थ यहाँ पे क्या हुआ? तो मानुष अखरा जीतल अले मतलब सभ्यता के लड़ाई मानुष जीत गेलक, सभ्यता के लड़ाई में विकास के डहरे मानुष भाग भगवान से जीत गेलक, मानुष प्रकृति से जीत हासिल करलक। कई बार नहीं बोले कि प्रकृति के साथ में भी लोगों ने जो वो खिलवाड़ किया है, ए, कई बार जो वो यहाँ पे इसका क्रिटिसाइज भी हुआ है और कुछ लोगों ने सराहना भी किया है। सराहना इसलिए किया है जब आप सफल हो जाते हैं उस और वो प्रकृति को नष्ट नहीं करता है, प्रकृति के प्रकृति पे कोई नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं डालता है, कोई नकारात्मक प्रभाव उसका नहीं पड़ता है, तो फिर वो तो सही है। लेकिन कई बार ऐसा हुआ है कि मनुष्य अपने विवेक के कारण, विवेक को ज़्यादा दिखाने के चक्कर में कई बार प्रकृति को नष्ट भी किया है, ये भी देखा गया और इसके भी कई सारे उदाहरण भी हैं, है ना। तो उन सारी चीज़ें के बारे में यहाँ पे चर्चा किया गया है। फिर यहाँ पे एक आपको यहाँ से जरूर पूछा जा सकता है, हो सकता है कि ये पंक्ति आपको कहीं पे भी सवाल में दिख जाए कि अला राजा कते कते घड़ी के बांधलथिन, छड़ी से गादलथिन, मलकिन बुध बंधायल नहीं, गाली गुचाए बाढ़ले जाए, कते लोग मोरियो के बुद्ध विचार के बढ़ौला, जगतिक निशान गढ़ौला। तो ये पंक्ति आपको हो सकता है कि आने वाले एग्जाम में आपको देखने को मिल जाए। तो कुछ ऐसे पंक्ति होते हैं जो कि अच्छे पंक्ति होते हैं, वो सवाल अक्सर पूछ लिया जाता है कविता में, और कविता में कहीं से भी सवाल पूछे जा सकते हैं, कठिन शब्दों से पूछा जा सकता है, उस कविता के पंक्ति से पूछे जा सकते हैं, उन कठिन शब्दावली से पूछा ही जाएगा, कविता के बारे में पूछा जा सकता है, उस कविता का आधार क्या है, किस चीज पर उस कविता को लिखा गया है, है ना, किस क्षेत्र का वर्णन किया गया है, किसके द्वारा लिखा गया है, किस कविता में छपी हुई है, कई तरह कई तरह से सवाल जो वो आपसे पूछे जा सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आप लोग ध्यान रखेंगे। उम्मीद करते हैं कि आज की ये कविता आप सभी को अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, साथ ही साथ अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाले जो भी वीडियोज होंगे उसका नोटिफिकेशन आपके पास जाएगा और आप आसानी से आने वाले सारे वीडियोज़ का बेनिफिट्स उठा पाएंगे। चलिए मिलते हैं अगली कविता में, तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।